हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है पाउन और स्वागत है आपका अपने चैनल सॉलिड वर्क प्रोजेक्ट में तो आज हम सॉलिड वर्क में इस एंड्रोड लोगो को बनाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर 50 mm डाय का एक सर्कल ड्रोग करेंगे और उसे 46 एक्स्टूड करेंगे और अगर आपको इस इमेज का लिंक चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा तो यहाँ पर हम पहले टोप लिंच सेलेक्ट करेंगे और इसकेच यहाँ पर हम सर्कल कमांड को सिलेक्ट करेंगे और उरिजिन से एक सर्कल ड्रोग करेंगे इसमार डाइमेंशन हम यहाँ पर 50 mm डाया का एक सरकल ड्रो करेंगे यहाँ से exit sketch करेंगे और extrude boss base इसे हमें 46 extrude करना है 46 extrude करने के बाद यहाँ से ok करेंगे अब हमें इसका head बनाना है तो head बनाने के लिए हम क्या करेंगे इसकी जो बीच में गैप है यह है 3.8 mm का तो यहाँ पर हम front plane select करेंगे sketch normal कर लेंगे और यहाँ पर हम line command को select करेंगे और center से एक ऐसी इस type की geometry draw करेंगे और इसे arc में convert करके इस arc को यहाँ पर मिला देंगे select अब हमें यहाँ पर एक relation देना है this point and this point यहाँ पर vertical relation देंगे और this point and this point यहाँ पर भी हम vertical relation देंगे फिर इसकी जो हमारी dimension है जो हमारा बीच का gap है वो है 3.8 और हमारी arc की radius है 25 तो यह हमारी smart dimension लेंगे यह जो हमारा gap है यह हमारा 3.8 और arc की radius है हमारी 25 तो हमारा sketch अब यह fully defend हो चुका है exit sketch करेंगे और revolve sorry revolve boss base command को select करेंगे axis of revolution हम इस line को देंगे और ok कर देंगे यह हमारा head बन गया अब हमें इसकी legs बनानी है तो legs बनाने के लिए जो हमारे width इसकी है 12.5 mm और center से इसकी distance है 12.75 mm so हम यहाँ पर front plane select करेंगे sketch यहाँ पर हम line draw कर लेंगे और यहाँ से एक इस तरीके की line draw करेंगे और इस तरीके की एक जोमेटरी बना लेंगे इसकी जो हमारी center से distance है वो है 12.75 mm तो यहाँ पर हम smart dimension select करेंगे center से इसकी distance है हमारी 12.75 mm and जो हमारे इस line की distance है वो हमारी 12.5 divided by 2 enter तो यह हमारी 6.25 हो गई और जो इस line की length है हमारी हो है हमारी 11 mm हमारा sketch अभी है fully defined हो चुका है exit करेंगे and revolve both base axis of revolution हम इस line को select करेंगे okay फिर हमें इस like को mirror करना है तो हम यहां पर right plane select करेंगे mirror command select करेंगे feature to mirror हम इसे select कर लेंगे and okay तो हैं हमारी करते हैं इस केच नोर्मल अब अब हम यहाँ पर एक स्लोट ले ले लेते हैं और है यहाँ पर हम एक स्लोट ड्रो डेते हैं अब इसके हमें डाइमेंशन देनी है तो जो इसकी शेंटर से सेंटर की डिस्टंस हा वो है 30.8 एंड आर्क की रेडियस है 3.6 smart dimension तो यह distance है हमारी 30.8 enter and arc की radius हमारी 3.6 and हमारी जो इस point से इस circle के center की distance है 6.6 इस point से इस point की distance है हमारी 6.6 और इस line के हमारी इस point से distance है 64.2 divide by 2 enter अब हम यहाँ पर एक line draw करेंगे circle के quadrant से इस point तक और यहाँ पर हम trim command को select करेंगे और in entity को हम trim कर देंगे okay और अब हम यहाँ पर simply exit sketch करेंगे exit sketch करने के बाद हम extrude boss base oh sorry revolve command को select करेंगे और axis of revolution हमारा यह हो गया okay कर देंगे तो हम यहाँ पर front plane select करेंगे and sketch तो यह cmg जब मैं यहाँ बनानी है तो हम यहाँ पर slot select करेंगे यह हमारा slot बन गया अब हमें dimensioning देनी है तो इस line की dimension है हमारी 30.8 R की radius है हमारी 3.6 and यहाँ से इस point की distance है हमारी 6.6 अब यहाँ पर हम लाइन लेंगे और इस quadrant से यहाँ तक एक line draw कर देंगे और अब हम इस मार डाइमेंशन लेंगे और center से इसकी हमारी distance है 64.2 divide by 2 enter तो हमारा sketch है fully defined है अब हम यहाँ पर trim entity select करेंगे और हम इस entity को trim कर देंगे अब यहाँ पर exit sketch करेंगे और revolve base को select करेंगे अब हम यहाँ पर एक fillet को select करेंगे और हम फिलेट देना है 2.5 रेडियस का 2.5 एंटर और हम select करेंगे इस edge को और ओके तो है हमारा 2.5 रेडियस का fillet हो गया और अब हमें इसकी eyes बनानी है तो आख इसकी eyes बनाने के लिए हम यहाँ पर front plane select करेंगे और sketch इसको हम नॉर्मल करेंगे और पहले हम एक central line ड्रो कर लेंगे सेंटर से यह हमने एक central line ड्रो कर लिए अब हमें दो circle ड्रो करने है तो यहाँ पर हम make horizontal and दोनों circle को हम select करेंगे और यहाँ पर हम equal relation देंगे अब 5 एंड सेंटर से हमारी डिस्टेंस है 11 और जो हमारी हाँ पर इस line से circle के center की distance है वो है 14 सरकल के center से और इस point की हमारी डिस्टेंस है वो है हमारी 14 हमारा sketch है fully defined है हम यहाँ पर simply exit sketch करेंगे and extrude cut command को select करेंगे अब हम हमें यहाँ पर हम इसे offset करेंगे हम इसे 18 mm offset कर देंगे एंटर और यहाँ पर हम okay कर देंगे यह देखिए इस तरीके की हमारी बन चुकी है अब हमें इसका यह वाला portion बनाना है तो इस portion को बनाने के लिए हम यहाँ पर front plane सेलेक्ट करेंगे and sketch और हम इसे normal करेंगे यहाँ पर पहले हम एक center line ड्रो कर लेंगे center line ड्रो करने के बाद हम line सिलेक्ट करेंगे यहाँ से हम line ड्रो करेंगे and एक यह box बना देंगे और इसे यहाँ से यहाँ बन कर देंगे अब हम इसकी dimension देनी है तो जो हमारी इसकी width है वो है 1.5 mm और center इसकी distance है 8 mm और 30 degree के angle पर है पहले हम यहाँ पर इस point से इस point की distance देंगे यह हमारी 8 mm और इस line से इसका angle है हमारा 30 mm और इसकी जो हमारी width है वो है हमारी 1.5 mm पहले हम यहाँ पर इस line को और इस line को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हम parallel relation देंगे और इसकी हमारी जो distance है width है 1.5 mm और इसकी जो height है वो है हमारी 13 mm अब हमारा यह fully defined हो चुका है और अब हम यहाँ पर exit sketch करेंगे and revolve base और axis of revolution हम इस line को देंगे और यहाँ पर हम ok कर देंगे यह इस तरीके का हमारा बनके त्यार हो चुका है अब हम यहाँ पर एक देना है fillet radius 0.6 का हमें fillet देना है तो हम यहाँ पर fillet command को select करेंगे और radius है हमारी 0.6 अब हमें इस point पर fillet देना है यह हमारा fillet हो गया अब हमें इसे mirror करना है तो हम right plane select करेंगे mirror command select करेंगे and feature to mirror हम इसे select कर लेंगे and ok sorry हम fillet दे देंगे यहाँ पर 0.6 का okay तो यह देखिए कुछ हमारा इस तरीके का बना है अब हम यहाँ पर इसका color chain करेंगे तो हम यहाँ पर edit appearance में जाएंगे यहाँ पर हम इसे green color दे देंगे and okay तो यह हमारा बनके तियार हो चुका है तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपने हमारी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए और बताइए अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए और फोलो कीजिए में सोचल मेडिया पर थैंक्स फूर वाचिंग